अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, ruhishafat channel में आप सभी का खुशामदीद। Today we gonna discuss about novel the castle of Otranto, written by Horace Walpole. The castle of Otranto एक Gothic Story है। इसका सब टाइटल है Gothic Story, मीन की हॉरर स्टोरी। गॉथिक मीन की हॉरर, भूतिया, डरावना, ये सब जो होते हैं ना, वो सब story. This novel is fictional, ये काल्पनिक नोवेल है, ये रियल नोवेल नहीं है। मीन कि ये काल्पनिक स्टोरी है, ये रियल स्टोरी नहीं, ये मनगढ़ंत स्टोरी है, फिक्शनल है। इसे 1764 में पब्लिश कराया गया एंड ये जो नोवेल है ये फर्स्ट गॉथिक नोवेल है इंग्लिश लैंग्वेज में, एटीन सेंचुरी पीरियड का ये फर्स्ट गॉथिक नोवेल है। चलिए फ्रेंड्स जानते हैं कुछ horace walpole के बारे में। horace walpole का जन्म 24 सितंबर 1717 में हुआ और इनकी मृत्यु 2 मार्च 1797 में हुई।
He was an English novelist, biographer, memoirist, historian, essayist, playwright, letter writer, antiquarian and Whig politician.
He was the youngest son of the first British Prime Minister Sir Robert Walpole. ये रॉबर्ट वॉलपोल का बेटा है जो फर्स्ट ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर थे। सेटिंग है Castle of Otranto में। इस नोवेल को शुरू करने से पहले हम कैरेक्टर्स को पहले देख लेते हैं। फ्रेंड्स, ये जो नोवेल है ये थोड़ा पेचीदा नोवेल है, तो आप पहले कैरेक्टर्स को अच्छे से देख लें, इनके नाम को देख लें, ताकि जब हम नोवेल को स्टार्ट करेंगे तो आपको समझ में आए, नहीं तो फिर समझ में नहीं आएगा। सो कैरेक्टर्स में मेन कैरेक्टर है मैनफ्रेड, जो कि विलन होता है, एंटागनिस्ट। इसकी वाइफ हिपोलिटा, कॉनरेड इसका बेटा होता है 15 साल का, और मैटिल्डा बेटी होती है। मैनफ्रेड का ये फैमिली है। इधर इसाबेला जो कॉनरेड की मंगेतर होती है, इससे इसकी शादी होने वाली रहती है। फ्रेडरिक इसाबेला के फादर होते हैं। थियोडोर इस स्टोरी का हीरो होता है। फ्रायर जेरोम थियोडोर के पिताजी होते हैं और ये पादरी भी होते हैं। और इसमें एक अल्फोंसो नाम का जो व्यक्ति होता है, ये वहाँ का कासल का रूलर और ऑनर होता है। इसी से सारा स्टोरी जुड़ा हुआ है। चलिए नोवेल की शुरुआत करते हैं। इस नोवेल की शुरुआत होती है मैनफ्रेड से कि जो उसका बेटा है कॉनरेड 15 साल का, वो किसी बीमारी से जूझ रहा होता है और उसकी शादी होने वाली रहती है इसाबेला से। लेकिन होता क्या है कि जिस दिन उसकी शादी होने वाली होती है उसी दिन कॉनरेड की मृत्यु हो जाती है। क्यों होती है? क्योंकि अल्फोंसो का जो स्टैचू रहता है किले पर, उस स्टैचू का हेलमेट उस पर गिर जाता है और उसके द्वारा उसकी मृत्यु हो जाती है।
अल्फोंसो जो है वो वहाँ का किले का रूलर और ऑनर था, इसीलिए वहाँ पर उसका स्टैचू बना हुआ था। लेकिन ये जो मैनफ्रेड है ना, मैनफ्रेड के पिताजी थे, वो अल्फोंसो से इसका जो भी गद्दी था, सत्ता था, वो चालाकी से लूट लिए थे और मैनफ्रेड उस पर राज कर रहा था। जब कॉनरेड की मृत्यु हो जाती है तब वहाँ शादी में जितने भी लोग आए हुए थे वहाँ पर अफवाह फैल जाती है और मैनफ्रेड यह भविष्यवाणी याद करने लगता है कि एक भविष्यवाणी एक साधु ने कहा करा था कि कैसल ऑफ ऑट्रेंटो का जो असली वारिस है, जब तक वह बड़ा नहीं हो जाता है तब तक इस कासल का ऑनर रहेगा मैनफ्रेड, और जब उस कैसल का असली वारिस, असली जो हकदार है, वो जब बड़ा हो जाएगा, संभालने लायक हो जाएगा, तब मैनफ्रेड की सत्ता वहाँ से हट जाएगी। तो यह चिंता उसे सताने लगी। जब उसके बेटे की मृत्यु हो गई तो अब मैनफ्रेड सोचने लगा कि अब उसका वारिस कैसे बढ़ेगा, अब उसकी सत्ता तो मुश्किल में पड़ गई। तब उसके दिमाग में एक उपाय सूझने लगा। अब मैनफ्रेड को चाहिए एक वारिस और इसी के लिए वो अपनी वाइफ हिपोलिटा को तलाक देना चाह रहा था, क्योंकि हिपोलिटा अब वारिस देने में असक्षम थी, वो कैपेबल नहीं थी कि अब वो बच्चे को जन्म दे सके। तो वो डिसाइड कर लिया कि वो अपनी वाइफ को डाइवोर्स दे देगा और वो इसाबेला से शादी कर लेगा। इसाबेला उसे शादी करना नहीं चाहती थी। जब इसाबेला को उसके ये चालाकी के बारे में पता चला तब वो वहाँ से भाग गई। उसके भागने में थियोडोर उसकी मदद किया। थियोडोर उस वक्त फार्मर हुआ करता था, वह फार्मिंग का काम किया करता था। इसाबेला वहाँ से भागकर एक चर्च में जा छुपी। उस चर्च का पादरी था फ्रायर जेरोम, जो कि थियोडोर का फादर होता है। लेकिन ये अभी तक मालूम नहीं होता है कि फ्रायर जेरोम थियोडोर के फादर है और वो उसका बेटा है। और इधर जब मैनफ्रेड को मालूम हुआ कि थियोडोर उसको भगा दिया इसाबेला को, तो फैसला सुनाता है, उसको सज़ा देता है कि इसको मरवा दिया जाए। फ्रायर जेरोम मैनफ्रेड के पास जाकर उसे समझाता है कि मैनफ्रेड, ये जो तुम कर रहे हो वो गलत है, तुम्हारे पास अभी भी मौका है, तुम माफ़ी मांग लो इन गलतियों से और तुम दूर हो जाओ, मत करो ऐसा गलती। लेकिन मैनफ्रेड नहीं मानता है और वह पादरी से कहता है कि तुम चुप रहो, तुम मेरी हिपोलिटा से डाइवोर्स दिलवा दो बस, वो ये कहता है। लेकिन फ्रेंड्स, जो थियोडोर को मृत्यु दंड मिला था वो तो करना ही था, तो जब उसको मारने के लिए जब उसकी शर्ट को उतारी गई तभी फ्रायर जेरोम पादरी जी देखते हैं कि थियोडोर के शोल्डर के नीचे में एक निशान बना हुआ है, जो कि उसके बचपन में भी होगा वो निशान। तो वो उसे देख करके पहचान जाते हैं और कहते हैं कि, कि ये तो मेरा खोया हुआ बेटा है जो सालों पहले मुझसे खो गया था। तो वह मैनफ्रेड से कहता है कि तुम मेरे बेटे को ना मारो। मैनफ्रेड कहता है कि अच्छा ये तुम्हारा बेटा है, तब उसके दिमाग में एक चालाकी आती है और वो कहता है कि ठीक है, तुम इसाबेला को मेरे पास ले आओ और अपने बेटे को लेते जाओ। अब मैनफ्रेड क्या करता है कि उसे टावर में लॉक कर देता है। लेकिन यहाँ पर होता क्या है कि मैनफ्रेड की जो बेटी होती है मैटिल्डा, वो थियोडोर को वहाँ से निकाल देती है, टावर से बाहर निकाल देती है। थियोडोर टावर से निकलते ही वो इसाबेला के पास जाता है और इसाबेला को कहीं दूर गुफा में ले जा कर के छुपा देता है। उसे एकदम पूरे अच्छे से प्रोटेक्शन देता है ताकि कोई उसे ढूंढ ना पाए। वहाँ पे जितने भी लोग बीच में आ रहे थे उसको रोकने के लिए, जितना भी कुछ लड़ाई हुआ, उस लड़ाई के बीच में इसाबेला के फादर भी थे फ्रेडरिक। फ्रेडरिक से भी उसकी लड़ाई हो गई। इधर मैनफ्रेड को लगता है कि थियोडोर का फेस अल्फोंसो से मिलता जुलता है, तो वह थियोडोर से पूछता है कि तुम्हारे ख़ानदान के बारे में तुम कुछ बताओ, उससे जानकारी लेता है। तो थियोडोर कहता है कि बचपन में समुद्री डाकुओं ने मुझे किडनैप कर लिया था और अपना गुलाम बना लिया था। मैं वहाँ से किसी तरह बाहर निकला तो बाद में मेरी माँ का कुछ डॉक्यूमेंट्स मिला जिसमें पता चला कि मेरे फादर यहीं ओट्रेंटो में एक पादरी का काम कर रहे हैं। यहाँ पर आकर के एक फार्मर बन गया, यहाँ पे फार्मिंग करने लगा अपना गुजारा करने के लिए। ऐसे ऐसे करके वो मैनफ्रेड को बताता है। अब होता क्या है कि इसाबेला के फादर फ्रेडरिक मैटिल्डा से प्यार करने लग जाते हैं, उसके प्यार में पड़ जाते हैं। मैटिल्डा जो मैनफ्रेड की बेटी होती है। इधर मैनफ्रेड तो बोलता है कि अच्छा ऑफर है, तुम अपनी बेटी को मेरे पास लेते आओ, मैं तुम्हारी बेटी से शादी कर लूँगी और तुम मेरी बेटी से शादी कर लो। लेकिन फ्रेडरिक ऐसा नहीं करता है, वो मना कर देता है। तो मैनफ्रेड गुस्सा हो जाता है कि आखिर तुम ऐसे कैसे कर सकते हो। उसे बहुत गुस्सा आने लगता है। तभी पता चलता है उसके जासूस से कि जो थियोडोर है वो इसाबेला से मिलने गया है। तभी वह चाकू लेकर के उसके पीछे पीछे भाग जाता है और मैनफ्रेड देखता है कि थियोडोर एक लड़की के साथ खड़ी है। वो जाता है, पीछे से चाकू से वार कर देता है, वह लड़की वहीं पर गिर जाती है। वो लड़की कोई और नहीं, उसी की बेटी मैटिल्डा होती है, वो इसाबेला नहीं होती है। मैनफ्रेड इसाबेला समझकर उस पर वार कर देता है, लेकिन उसकी बेटी निकल जाती है। यह जान करके मैनफ्रेड शॉक्ड हो जाता है कि अरे ये मैं ये क्या कर दिया, मैं खुद की बेटी को मार दिया। इधर उसको मारते ही किले के जो दीवार थे वो हिलने लगे और वहाँ पर अल्फोंसो का पिक्चर बन गया और उसने डिक्लेयर कर दिया वहाँ पर कि कैसल ऑफ ऑट्रेंटो का जो असली हकदार है, असली वारिस है, वो थियोडोर है। मैनफ्रेड अपनी बेटी के मर्डर के शौक में डूब गया, उसे रिग्रेट रहा कि उसने क्या कर दिया, उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था। और इधर थियोडोर इसाबेला के साथ शादी करके खुशी-खुशी रहने लगा, वो कैसल ऑफ ऑट्रेंटो का रूलर बन गया और इसी तरह इस नोवेल की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। आई होप फ्रेंड्स आप लोगों को ये नोवेल इंटरेस्टिंग लगी होगी, the castle of Otranto. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.